हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम कक्षा तीन में हिंदी पाठ पाँच पढ़ेंगे। पाठ का नाम है मुझको ज़रा बताओ। यह पाठ संकलित है तो आइए हम इस पाठ को पढ़ेंगे और इसका अर्थ जानेंगे। प्रकृति में ऐसी अनेक चीज़ें हैं जिनके कारण, जिनके कार्य देखकर हमें उनके बारे में जानने की इच्छा होती है। जैसे हम किसी भी वस्तु को देखते हैं तो उसके बारे में जानने की हमारे मन में इच्छा हो जाती है कि यह कैसे बना हुआ है, यह कैसे लग रहा है। एक बच्चे को कई चीज़ों के बारे में जानने की उत्सुकता होती है। वह अपने मन में उत्पन्न सवाल अपनी नानी के समक्ष रखता है। तो इस पाठ में यही बताया गया है कि एक बालक अपनी नानी से बहुत सारे प्रश्नों का जवाब पूछता है। तो आइए इस कविता को पढ़कर इसका अर्थ समझें। आसमान क्यों नीला लगता, तारों में क्या जादू जगता, कैसे इंद्रधनुष उगता है, कहाँ छिपी परियों की रानी, मुझको जरा बताओ नानी। बच्चा अपनी नानी से पूछता है कि नानी, आकाश, आसमान मीन्स आकाश नीला क्यों होता है, तारों में कौन सा जादू है जो टिमटिमाते रहते हैं, और सात रंगों वाला धन इंद्रधनुष आसमान में कैसे उगता है, और परियों की रानी कहाँ छिपकर बैठी रहती हैं, यह मुझको बताओ। दूसरा है, सूरज दिन भर चमचम हंसता, किंतु शाम को क्यों यह ढलता, नई रोशनी सबको देकर कहाँ चला जाता यह मानी, मुझको जरा बताओ नानी। बालक अपनी नानी से फिर यही सवाल करता है, यह सूर्य यह सूरज यानी सूर्य दिन भर चमकता हुआ यानी हंसता हुआ सा एकदम हंसता हुआ सा लगता है, मगर शाम होते ही वह ढल क्यों जाता है, वह छिप क्यों जाता है। दिन में तो यह सारे संसार को नई नई रोशनी देता है, पर यह गर्वीला सूरज यानी रात को कहाँ चला जाता है, नानी मुझको जरा बताओ। बालक अपनी नानी से बार बार यही पूछ रहा है कि मुझको जरा बताओ तो सही। आगे, कैसे उगता चंदा प्यारा, बड़ा गजब इसका उजियारा, चंपे के चंचल फूलों सी क्यों इसकी है हँसी सुहानी, मुझको जरा बताओ नानी। बालक वापस अपनी नानी से यही सवाल करता है, नानी जरा बताओ कि यह चंद्रमा भला कैसे उगता है, इसका उजाला तो बड़ा अनूठा है, बड़ा अजब है। नानी यह चंदा हंसता हुआ सा लगता है, ऐसे लग रहा हो बच्चों, आप लोगों ने भी चंद्रमा, यहाँ पे देखो चंद्रमा कैसे स्माइली दे रहे हैं, आप लोगों ने, ने भी देखा होगा कि जैसे लगता है वो हंस रहा हो। इसकी हँसी चंदा चंपा के चंचल फूलों की तरह बहुत सुहानी है। नानी जरा मुझको बताओ कि ऐसा क्यों है, कि क्यों ऐसा है कि वो हमेशा स्माइली में ही रहते हैं। कैसे खिलते फूल रस सजीले, लाल गुलाबी नीले पीले, झूम झूम कर मस्त हवा में कहते हैं क्या एक कहानी, मुझको जरा बताओ नानी। बालक वापस अपनी नानी से पूछ रहा है कि हमें तरह तरह के फूल खिलते हुए दिखाई देते हैं, जैसे लाल, गुलाबी, नीले और पीले। इसमें से कोई लाल रंग का होता है, कोई गुलाबी रंग का होता है, तो कोई नीला होता है और कोई पीला होता है। ये फूल मस्ती से हवा में झूम झूम कर भला कौन सी कहानी कहते हैं। नानी तुम मुझे यह बताओ। बालक अपनी नानी से कहता है कि मुझे आप बताओ। चिड़िया गाती है जो गाना, लगता है क्यों खूब सुहाना, कोयल क्यों अच्छी लगती है, कौआ क्यों इतना अभिमानी, मुझको जरा बताओ नानी। बालक फिर अपने नानी से पूछता है कि ज़मीन और पेड़ों पर चिड़िया जो गाना गाती है वह बहुत अच्छा लगता है, कोयल की बोली बहुत अच्छी, बहुत सुहानी लगती है, बहुत मीठी लगती है, मगर कौआ इतना घमंडी क्यों है। बालक अपनी नानी से पूछ रहा है कि चिड़िया पेड़ और ज़मीन पर इतना अच्छा गाना गाती है और कोयल इतना मीठे स्वर में गाना गाती है, मगर कौआ इतना घमंडी क्यों है, क्यों इतना अभिमानी का मतलब घमंडी क्यों है। हे नानी जरा मुझे बताओ। बालक अपनी नानी से ये जिद करता है कि नानी यह सब बारे में मुझे बताओ। तो बालक आज बच्चों आज के वीडियो में हम इतना ही कहेंगे, बस अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।